samiya oraon की स्टोरी आपने फॉलो अप पर देखी होगी। हमने दिखाया था कि कैसे लोहरदगा के सुदूर गांव की रहने वाली एक दिव्यांग लड़की जो हाथ के बल पर चलती है और हाथ के बल पर चलते हुए ग्रेजुएशन की, पीजी की, बीएड की, नेट जीआरएफ उन्होंने कंप्लीट किया और अब पीएचडी करना चाहती है, लेकिन आर्थिक तंगी के कारण वो एडमिशन नहीं ले पा रही थी। और हमारी स्टोरी चलने के बाद कई लोग समाज के जो है सामने आए और लगातार समिया को मदद किए। अब तक samiya oraon के अकाउंट में करीब चवालीस हज़ार रुपये आ चुके हैं और अभी सेवा संस्था के कई लोग समिया को मदद करने के लिए, उनसे हालचाल लेने के लिए उनके घर पर आए हैं। देखिए सामिया बैठी है और इनके हाथ में ये जो चेक है, ये चेक संस्था के ये लोग दिए हैं और ये लोग एसटी वेलफेयर एसोसिएशन चलाते हैं और जो भी ऐसे लोग निकल कर सामने आते हैं, इनके संज्ञान में आते हैं, उन्हें जाकर मदद करते हैं। क्या नाम है आपका?
सरिता उरांव।
अच्छा, तो आप लोग सब सेवा संस्था के?
जी, जैसे ही मैंने आपका चैनल देखा काफ़ी खुशी हुई कि हमारी बहनों को हमें लगा कि मिल कर के इनकी मदद करें। और जैसे ही हमने आपका चैनल देखा उनके एक या दो दिन के बाद ही हम लोगों ने डिसाइड किया कि इनसे मिलने के लिए। पर चूँकि सप्ताह का मध्य होने की वजह से संडे को सभी को फ्री हुए, इस वजह से आज हम एकत्रित होकर के आए।
अच्छा,
और हमारी इच्छा है कि इनके नाम के आगे जितने जल्दी हो सके डॉक्टर लगे। <laughs>
तो चलिए, हम लोग भी चाहेंगे कि जल्दी डॉक्टर। क्या हुआ एडमिशन समिया?
नहीं हुआ है सर, इसका थोड़ा प्रोसेस रहता है ना, तो इसीलिए नहीं हो पाया है। दो चार दिन में हो जाएगा।
हो जाएगा।
जी।
तो आप खुश हैं आप?
जी खुश है।
पूरा सब कुछ जान गया होगा अब तो ये चलने के बाद।
जी। हाँ, सब कोई तो जान गए।
कॉलेज में भी?
जी, कॉलेज में भी जान गए सब।
गांव में?
गांव में भी बहुत कोई देखे तो बोल रहे थे। हम्म।
क्या क्या मदद मिला स्टोरी चलने के बाद बताइए तो।
बस मदद ये मिला कि आर्थिक जो स्थिति खराब था उसका मदद मिला, तो उसी के ये से काम वाम करा रहे हैं। अभी एडमिशन तो नहीं हुआ है। हम्म।
तो आपको तो दस ही हज़ार चाहिए, चवालीस आ गया।
हाँ, हमको तो दस ही हज़ार चाहिए था, लेकिन अब देने वाला डाल रहा है, जो पूछ के डाल रहा है उसको तो हम मना भी कर चुके थे, लेकिन वो लोग बोले कि नहीं, हम लोग अपना खुशी से दे रहे हैं, इसीलिए कुछ नहीं बोले।
क्या बोलना चाहेंगे इतने लोग जो मदद कर रहे हैं?
इतना कोई मदद कर रहे हैं भैया दीदी सभी कोई। मेरा जो कि कॉलेज है बीएड कॉलेज, वहाँ से भी लगभग दस हज़ार मिला था, सब कोई चंदा करके दिए थे।
हम्म। अच्छा, आप जहाँ से बीएड पढ़ी वहाँ के स्टूडेंट लोग भी मदद किए?
का स्टूडेंट लोग, वहाँ का सर लोग भी दिए थे।
हाँ।
तो सबको हम thank you कहना चाहेंगे मदद करने के लिए।
डॉक्टर बनकर फिर क्या कीजिएगा?
डॉक्टर बनकर यही है कि डॉक्टर तो नहीं बनेंगे, <laughs> वही प्रोफेसर बनना चाहेंगे।
डॉक्टरेट का उपाधि मिलेगा।
कोशिश करेंगे पूरा मेरे तरफ से जितना हो सके पूरा कोशिश में लगे रहेंगे।
तो देखिए, ये प्रोफेसर बनना चाहती हैं और नेट जीआरएफ जिस तरह से कंप्लीट किए हैं, अभी भी सरकार या विभाग चाहे तो इन्हें पढ़ाने की इजाज़त दे सकती है किसी भी विभाग में। ये चेक देखिए, समिया कुमारी के नाम से पंद्रह हज़ार रुपये का चेक सेवा संस्थान की तरफ से मिला है। तो स्टोरी देखकर ही आप लोगों को पता चला। तो आप लोग जो ऐसे लोगों को मदद करते हैं तो कैसे चिन्हित करते हैं कि मदद करना चाहिए और किस प्रकार से मदद कर पाते हैं?
देखिए दादा, सबसे पहले तो आपका चैनल हम आ, हम लोगों को दिखाने का काम किए, इसके लिए हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। और ख़ास कारण है कि ऐसे परिवार को आप चिन्हित करके आप दिखाने का जो काम करते हैं, बहुत सराहनीय है। और हम लोग का समाज में खास कारण जानवे करते हैं शिक्षा में बहुत पिछड़ापन है, और ऐसे होनहार बच्ची लोग जो है पढ़ता है तो हम लोग को अच्छा लगता है। हम लोग भावुक हो जाते हैं कि ऐसे लोगों को समय में नहीं मिलता है, थोड़ा दिक्कत होता है। हम लोग चाहेंगे कि जितना पढ़े कोई दिक्कत नहीं है, पढ़े, बढ़िया से पढ़े और बढ़िया से पढ़ चुकी है और और बढ़िया से पढ़े, है ना। हम लोग से जो हो पाता है हम लोग मदद करने के लिए तैयार हैं।
आप लोग खुद संघर्ष करके यहाँ तक पहुँचे, जानते हैं।
और हम लोग एक एक रुपया हम लोग मेहनत करके जो है ना, हम लोग मदद करने का जो काम कर रहे हैं, ये सही जगह पे पहुंच रहा है, ये बहुत बड़ा चीज़ है, है ना। तो हम लोग पूरा टीम है हम लोग का कि कोई भी चीज़ को, जैसे हारता हुआ चीज़ को हम लोग कैसे उसको सफलता की ओर ले आएंगे, हम लोग टीम बनाए हुए हैं कि कोई भी ऐसा अगर बच्ची अगर होता है तो हम लोग को मिलता है तो एक अलग खुशी मिलता है, है ना। शिक्षा का, शिक्षा को हम लोग पहला प्राथमिकता देते हैं ये सेवा सोसाइटी के तरफ से, और ये बहुत सराहनीय का जो है काम है, है ना। इस मुकाम को ये प्राप्त करे, हम लोग इनको सेवा सोसाइटी की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं और आगे भी हम लोग सपोर्ट के रूप में हम लोग हमेशा रहेंगे।
तो देखिए, समिया को मदद करने के लिए सभी लोग जो है लगातार आगे आ रहे हैं और अभी सेवा संस्थान के लोग आए हैं और ये वैसे ही आदिवासी बच्चे को मदद करते हैं जो पढ़ने में होनहार हो, आगे पढ़ना चाहते हो, लेकिन आर्थिक तंगी के कारण पढ़ नहीं पाते हों। सेवा संस्थान के साथ साथ हर उस व्यक्ति को समिया जो है अपने ओर से धन्यवाद कह रही है जिन्होंने एक रुपए का भी आर्थिक सहयोग इन्हें किया है। अगर आर्थिक सहयोग नहीं भी किया है तो इनके हौसले को जो है उन्होंने बढ़ाया है, सराहा है, चाहे वीडियो लाइक करके, शेयर करके या उससे संबंधित लोगों तक भेज कर कि ताकि समिया को मदद हो सके। अभी भी हम अपील करना चाहेंगे सरकार से कि भाई आर्थिक मदद तो मिल रही है लगातार, लेकिन सरकार व्यवस्था का भी एक अपना दायित्व होना चाहिए। जैसे समिया मुख्यमंत्री आवास पर जाकर भी आवेदन दे चुकी हैं और ये चाहती हैं कि इन्हें एक इलेक्ट्रिक स्कूटर मिले जिससे आने जाने में कॉलेज जिस तरह से ये हर दिन जाती हैं अपने दोस्तों के सहयोग से, चूँकि ये पैर से चल नहीं पाती हैं, हाथ से चलती हैं, तो इन्हें मदद मिल पाए। आप भी आए हैं सेवा संस्थान की ओर से, क्या बोलना चाहेंगे आप जो देखे इनका संघर्ष और जिस तरह से ये आगे बढ़ रही हैं, क्या लगा आपको?
जी।
सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपके चैनल के माध्यम से ही इनके बारे में हम लोग को जानकारी मिल पाई। इसके लिए आपका जितना भी शुक्रिया करें वो बहुत कम ही होगा। और आप जन मुद्दों को बहुत बेहतर तरीके से जो ज़रूरत ज़रूरतमंद बच्चे हैं उन्हीं को उनका रिपोर्टिंग करते हैं और हमारे तक पहुंचाते हैं। और समिया बहुत ही मेहनती लड़की, ये अपने लक्ष्य को जितना जल्दी और बेहतर तरीके से प्राप्त कर ले, हम लोग को और बहुत ज़्यादा खुशी है। और इसके आगे भी हम लोग, ये हमारे हमारे तरफ से छोटी सी सहयोग राशि है, इसके आगे भी हम लोग इसके लिए आगे इसकी सहायता करने के लिए भी तैयार हैं। और और भी जितने बच्चे हैं हम लोग के समाज से आर्थिक स्थिति से कमज़ोर बच्चे, आपके माध्यम से ही पता चलेगा, हम लोग का खुद का भी ये रहेगा, पता चलेगा तो हम लोग भी मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहेंगे। धन्यवाद।
समिया, आपको लगा था कि इतना लोग सामने आ जाएगा, इतना लोग मदद करेगा?
नहीं सर, हमको तो नहीं लगा था।
हाँ। आप कोशिश किए थे कि कहीं से और मदद मिले, नहीं मिल पाया वैसे?
जिस नहीं, और तो कहीं से कोशिश नहीं किए थे। थोड़ा बोलने में भी ये लगता है ना, किसको बोलते रहे कि हमको पैसा दो दो, अच्छा नहीं लगता है ना, इसीलिए नहीं बोले थे किसी को।
तो आप बता रही थी कि आपका कुछ कर्ज वगैरह भी है पहले।
हाँ, मेरा कर्ज है, पहले लिए थे वो बीएड समय में बाबा जो खेत बंधक करके दिए हैं बीस हज़ार में, और जो मेरा बीमारी हो गया था उसमें से महिला समिति से तीस हज़ार लिए हैं।
बीस हज़ार में। अब लग रहा है कि धीरे धीरे चुका पाइएगा। अब तो चूँकि पीएचडी कीजिएगा तो आपको स्कॉलरशिप भी मिलेगा।
उसी से धीरे धीरे चुका देंगे।
तो बिल्कुल देखिए, अब समिया खुश है क्योंकि अभी तो आर्थिक मदद मिल ही रही है और इसके बाद जब पीएचडी में एडमिशन हो जाएगा तो हर महीने पीएचडी करने के लिए भी जो पैसे मिलते हैं उस पैसे में भी बचाकर ये अपने परिवार पर जो कर्ज है उस कर्ज को भी चुका पाएगी। शुक्रिया।
बायोम जो है मेडिकल प्रिपरेशन का एकमात्र संस्थान, जहां है complete digital classrooms, video lectures, student tracking system, library facility and 100% result oriented rankers batch.
Biome Hinoo एवं नगरा टोली रांची।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.